नमस्कार दोस्तों हमारे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण के भक्त है तो कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें आशा करते हैं आपको विडियो पसंद आएगी तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की कहानी के तौर पर समझेंगे दोस्तों यह एक छोटी सी कहानी आपको बहुत कुछ सिखा सकती है तो दोस्तों पूरा जरूर देखिए क्योंकि आधा अधूरा ज्यान घातक साबित होता है चलिए दोस्तों दिव्या नाम की स्त्री ने बताया कि उसे कौन-कौन से इशारे किया कर थी और लड़का एक प्राइवेट सेक्टर में काम किया करता था तो प्राइवेट सेक्टर में काम करने पर उसे इतनी आमदनी नहीं बन पा रही थी जैसे कि वह शादी करना चाहता था वह चाहता था कि इतनी कमाई कर लो जब ही मैं शादी करूंगा तो दोस्तों दिव्य उसे लड़के की बहुत ही ज्यादा बनती थी लड़के ने बताया कि वह अब ट्रेडिंग करने लग गया है। वह लड़का धीरे धीरे अमीर होने लगा कि एक टाइम पर उसने तीन तीन गाड़िया खरीद ली थी और दिव्या उसे समझा रही थी कि अब तो सुनो मेरी बात की अब तो तुम मुझसे शादी कर सकते हो अब तो तुम्हारे पास इतना पैसा भी आ गया है। करती थी लड़का ट्रेडिंग करते करते अमीर बनने लग गया और उसे एक लड़की और मिल गई उसे लड़की के साथ वह घूमा करता था। एक दिन दिव्या ने उसे लड़के को उसे लड़की के साथ देख लिया दिव्या बहुत ही ज्यादा नाराच होने लगी उस लड़के को बहुत ही समझाया कि तुम्हारे लिए मैंने इतने साल बिता दिये और तुमने मुझे यही दिखाई दिया कि जब तुम्हारे पास पैसे नहीं थे, जब मैं मदद की तुम्हारी और तुम्हारे पास आज पैसे हैं, तो तुमने एक और नई लड़की ढूंद ली और मैं तुम्हारे लिए बैठी थी, कि तुम मुझसे शादी करोगे लड़का बहुत ज्यादा परिशान होने लगा, उसे लड़की ने भी उ बहुत ही माफी मांगी थी, जब जाकर दिव्या ने, उसे माफी दी दिव्या ने समझाया कि एक टाइम तुम्हारे पास पैसा नहीं था, तो तुम्हारे पास कोई भी लड़की नहीं थी, और धीरे धीरे कर तुमने पैसे कमाना स्टार्ट किया, जैसे जैसे तुम्हारे एक और नई लड़की आने लग गई वह उसे देखकर तुम मुझे भूलने भी लग गए थे लड़का बहुत ज्यादा रोने लगा उसने माफी भी मांगी अब मुझे माफ कर दो अब मैं तुमसे ही शादी करूंगा लड़की ने बोला कि यह बात में पहले भी बोलती थी त तुम्हारे साथ थी वह तुम्हारे लिए यह नहीं थी वह नहीं तुम्हारे से प्रेन करती थी वह तो तुम्हारे पैसों से प्रेन करती थी इसलिए तुम्हारे पास रहा करती थी दिव्या उसे लड़के से शादी कर लेती है अब लड़का जौब पर भी जाया करता था वह trading भी क्या करता था और दोनों साथ में रहा करते थे तो दोस्तों यह वह बाते हैं जो पुरुश कभी नहीं समझ पाए कि स्त्री उसे कब साथ देती है और कब नहीं साथ देती है एक टाइम पर जब उसके पास पैसा भी नहीं था जब भी दिव्या ने उसका साथ दिया था, मगर वह पुरुष कप जाकर समझने लगा, जब दिव्या ने उसको बताया, दिव्या ने यह भी बोला था, कि तुम यह ट्रेडिंग छोड़ दो और जॉब पर जाया करो, कम पैसे ही क्यों ना हो, मैं तुमसे ही प्यार करती कि तुम्हारे पैसों से तो लड़का नहीं माना, लड़का दिनों दिन ज्यादा ट्रेडिंग करने लग गया था, और उसकी ऐसी लट लग गई थी कि ट्रेडिंग करते करते वह यह सोचता था, कि अब मेरे पास पहले जैसे पैसे क्यों नहीं आ रही हैं, मगर वह ट्रेडिं भी नहीं बचपारी थी घर पर और उसके घर में एक टाइन को खाने को भी नहीं हो पता था दिव्या ने उसको बहुत ही समझाया मगर लड़का नहीं मान रहा था दिव्या ने कैसे भी करके उसको ट्रेडिंग छुडवा दी और अब वह वैसा ही था जैसा पहले था जब उस और आज भी मेरे साथ है तो इससे बढ़कर और कुछ भी नहीं है अब मैं पहले की तरह ही जौब करूंगा और जितना पैसा होगा उसी में ही गुजरा करूंगा तो दोस्तों इस बात से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और हमारे टेलीग्राम चैनल से आप कर सकते हैं दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है अभी जाए और ज्वाइन हो जाए दोस्तों आज की विडियो बहुत ही ज्यादा ज्यानवर्धक और शिक्षा प्रदक है तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा कमेंट में जै श्री कृष्णा हर हर महादेव विडियो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिये और एक लाइक जरूर कीजिये धन्यवाद दोस्तों